हेलो गाइस आपका हमारे चैनल सीरो टू इंफिनिटी में सवाकता है आज की वीडियो में पताऊंगा अगर आपको भी गैलरी में प्रोप्लम आ रही है कि गैलरी से फोटो डिलीट करने की कोशिश कर रहे हो तो वह फोटो डिलीट नहीं हो लिए तो इस प्रॉब्म को कैसा स करने के लिए कुछ स्टेप्स दाऊंगा उनको फोलो करना है और आपकी यह प्रोप्लम सौल्व हो जाएगी दरसल मुझे भी यह प्रोप्लम आ रही थी जब मैं आपने गैलरी से फोटो डिलीट करने की कोशिश कर रहा था तो फोटो डिलीट नहीं हो रही थी तो कैसे करे कुछ स्टेप्स दाऊंगा उनको फोलो करें तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो इस प्रोप्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे बहले हमें क्या करना है हमें अपने डिवाइस की सैटिंग है उसको ओपन कर लेना है तो सैटिंग ओपन करने के बाद हमें office पर तो जैसे मैंने मैं क्लिक करूंगा तो में Update आप्स पर क्लिक करने के बाद हमें कहती है मैं यहां पर सच करें है काइनमास्ट को यहां फिर घ्योब आए हमारा जिसमें प्रोब्लम आरही है इसको अपने, यहाँ से आपको सर्च कर लेना है तो फिलाल मैं अपने app को open कर लेता हूँ जिस app में problem आAREई है open करने के बाद उसकी storage पे जाने है तो storage पे जाने के बाद storage का clear catch कर देना हैं अपने app का तो मैं अपनी storage का clear catch कर देता हूँ clear data मत कीज़ेगा कि लिए data करने से आपका सारी app का जो memory होगी हो ऊड़ जाएगी इसके बाद क्या करना है? इसके बाद क्या करना हमें जाना है app permission पर तो app permission पर आने के बाद हमें यहाँ पर सारी permission जो भी है different types की सारी permission enable कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी permission deny नहीं करनी है देनी है सारी permission enable करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है और एक option देखेगा नीचे आपको जैसे scroll down करोगे तो यह option होगा restrict data usage का तो हमें क्लिक करना है और इसमें wifi और mobile data आपको दिखेगा तो wifi और mobile data इन दोनों को आपको क्या करना है enable करना है अगर by chance off होगा तो इनको on कर लेना है और ध्यान रखना है इनको अभी off नहीं करना है तो यह सब करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है और यहाँ पर एक option होगा clear default का इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद एक पर अपने app को force stop कर दिजेगा force stop करने के बाद एक पर अपने device को restart किजेगा restart करने के बाद 5 मिनिट बेट किजेगा और 5 मिनिट बाद आपकी जो भी problem है वो solve हो जाएगी I hope आपके लिए यह video informative साबित होई होगी